अब जैसे जैसे घोसी उपचुनाव की तारीखें नजदीक आ रही हैं, वैसे वैसे चर्चा तेज हो रही है। जहां एक तरफ घोसी की फाइट दो मुख्य पार्टियों के बीच रह गई है, तो वहीं प्रत्याशियों में भी अब ये मुकाबला रोचक दिख रहा है। पूर्वी उत्तर प्रदेश के मऊ जिले की घोसी विधानसभा से सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी ने दारा सिंह चौहान पर दाव लगाया। वहीं विपक्षी Samajwadi Party ने पुराने समाजवादी Sudhakar Singh को मैदान में उतारा है। आपको बता दें कि घोसी सीट पर दो दलों के बीच ही नहीं, दो गठबंधनों के बीच भी सीधा मुकाबला है। BJP की अगुवाई वाले एनडीए में शामिल ओम प्रकाश राजभर की सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी भी घोसी विजय के लिए पूरी ताकत लगा रही है। वहीं कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने सपा उम्मीदवार को समर्थन का ऐलान कर दिया है। एक तरफ से सुबह सपा तो दूसरी तरफ से सपा के साथ अब कांग्रेस भी खुलकर खड़ी हो गई है। सत्ताधारी और विपक्षी दोनों ही गठबंधन इस उपचुनाव को कितनी गंभीरता से ले रहे हैं, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि दोनों ही पक्ष अपने सबसे बड़े चेहरों को चुनाव प्रचार के लिए मैदान में उतारने जा रहे हैं। सपा प्रमुख Akhilesh Yadav 29 अगस्त यानी आज से घोसी में चुनावी रैली को संबोधित करेंगे, तो वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के घोसी में आखिरी चंद दिनों में सभाएं करने की तैयारी की जा रही है। माना जा रहा है कि 1, 2 और 3 सितंबर में योगी आदित्यनाथ की सभाएं कभी भी हो सकती हैं। घोसी उपचुनाव विपक्षी Indian National Development Inclusive Alliance यानी इंडिया के लिए पहले टेस्ट की तरह देखा जा रहा है। 2022 के चुनाव में इस सीट से सपा के टिकट पर दारा सिंह चौहान जीते थे। दारा सिंह चौहान ने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था और BJP में शामिल हो गए थे। दारा सिंह के इस्तीफे से खाली हुई सीट पर उपचुनाव में सपा के सामने अपनी सीट बचाने की चुनौती है। वहीं BJP दारा सिंह के सहारे घोसी की जंग जीतना चाहती है। घोसी उपचुनाव में दोनों ही खेमों ने पूरी ताकत झोंक रखी है। सपा की ओर से रामगोपाल यादव और शिवपाल यादव ने प्रचार अभियान की कमान संभाल रखी है, तो वहीं BJP की ओर से योगी सरकार के दोनों डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक लगातार घोसी के दौरे कर रहे हैं। यूपी BJP के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने भी घोसी में डेरा डाल रखा है। सुबह सपा प्रमुख ओम प्रकाश राजभर के लिए भी ये चुनाव प्रतिष्ठापारक बन चुका है। आपको बता दें कि घोसी के लिए 5 सितंबर को मतदान होना है। चुनाव के नतीजे 8 सितंबर को आएंगे। घोसी उपचुनाव के लिए 3 सितंबर की शाम को चुनाव प्रचार थम जाएगा। चुनाव प्रचार जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, BJP और सपा की रणनीति आक्रामक होती जा रही है। चुनाव प्रचार के अंतिम चरण में दोनों ही पक्षों की रणनीति सबसे बड़े चेहरों को आगे कर मतदाताओं को अपने पाले में लाने की है। अब देखना होगा कि घोसी विधानसभा के लोगों पर किसका कितना असर होगा। लखनऊ से कुमार अभिषेक की रिपोर्ट, UP Tak।